ये राजकुमारी एक सेब तोड़ती है पर वो सैंडल में बदल जाता है। सैंडल को पहनते ही पिंकी खूबसूरत हो जाती है, लेकिन तभी एक मोमोस वाली आंटी भालू को उसे पकड़ने का आदेश देती है, क्योंकि ये जादुई पेड़ उसी चुड़ैल का था। पर पिंकी बच जाती है और उड़ने वाला झाड़ू लेकर फरार हो जाती है। आंटी देखती रह गई, पिंकी बोनों के एरिया में आ जाती है। तो भूरा सबको बताता है कि शायद पेड़ दीदी के रास्ते में आ गया। ये सभी उसे चुड़ैल समझकर पकड़ने जाते हैं, लेकिन पिंकी को देखकर हैरान हो जाते हैं। लीलू इसे चुड़ैल समझकर तवा जड़कर बेहोश कर देता है। जब उसे होश आता है तो पूछती है, पप्पू उसे बताता है कि ये हमारा घर है, लेकिन पिंकी अपने आप को शीशे में देखकर बहुत हैरान होती है और बोनो को बताती है मैं अपने पिता को ढूंढ रही हूँ।
ये पबजी वाला है क्या?
तो बोने उसकी मदद करने को मान जाते हैं। रात में पिंकी को उसका पिता दिखाई देता है तो उनका पीछा करने लगती है। बबलू भी पिंकी के पीछे जाता है। पिंकी अपने पिता को आवाज लगा रही थी, लेकिन एक बड़ा सा खरगोश वहाँ आ जाता है। बबलू उसे जोर का झटका लगाता है और पिंकी को लेकर भागने लगता है, पर पिंकी के मुंह आगे करते ही बोना लड़का बन जाता है। लेकिन ये बोना लड़का बना कैसे? दरअसल ये सभी बोने पहले शक्तिशाली राजकुमार थे, पर एक दिन खुखार ड्रैगन एक राजकुमारी को पकड़ लेता है। तो ये सभी उस ड्रैगन को हराते हैं और देखते हैं कि इन्होंने चुड़ैल को बचा लिया। तो उस पर भी हमला कर देते हैं, पर वो एक परी थी और इन सभी को श्राप देती है कि लोगों के देखते ही तुम बोनों में बदल जाओगे, लेकिन खूबसूरत लड़की के चुम्मे से श्राप टूट सकता है, इसलिए ये सभी पिंकी को इम्प्रेस करना चाहते हैं।